चलो ना आज बनाते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी strawberry milkshake, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और पीने में तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे नारियल ले लिया है। अब हम इस नारियल के पानी को निकाल देंगे और इसके बाद हम सारा पानी पी जाएँगे, क्योंकि यहाँ पे नारियल का पानी का यूज नहीं होने वाला है। तो अब हम क्या करेंगे, नारियल के अंदर जो मलाई होता है ना, सारा मलाई निकाल कर एक कटोरी में डाल देंगे और इसके बाद हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे नारियल के मलाई को। अब हम लेंगे स्ट्रॉबेरी और स्ट्रॉबेरी को अच्छी तरीके से धो लेंगे और इसके ग्रीन वाले पार्ट्स को कट करके हटा देंगे और इसके बाद हम इसे बारीक कट करके मिक्सी जार में डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे काजू और बादाम डाला है और इसके बाद हम टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल देंगे और फिर हम इसमें एक कप के करीब दूध डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। और इसके बाद हम इसे ग्लास में सर्व करेंगे और ऊपर से डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स और बारीक कटा हुआ स्ट्रॉबेरी। तो बस अब ये तैयार है, आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करना। चलो बाय।